नमस्कार, बहुत स्वागत है jyotish disha सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. शुरुआत नए सवेरे की, नए शुभ आरंभ की। और आज मां कुष्मांडा का दिन, चौथी नवरात्रि, चौथी शक्ति मां कुष्मांडा। मां कुष्मांडा जो कोहड़े से प्रकट हुई, यह स्त्री शक्ति या पुत्री रत्न रूपी शक्ति को प्राप्त करने की कृपा बरसाने वाली देवी है। ऐसी मां को बारंबार नमन है, बारंबार प्रणाम है। मां <clears throat> सूर्य की तरह दैदीप्यमान है, सूर्य की तरह चमकदार है। मां की कृपा जल्दी हर किसी पर नहीं बरसती, लेकिन जिस पर बरस जाती है वो तर भी जाता है। तो मां की कृपा बरसे, इसके लिए अलग-अलग तरह से हम हर राशि के लिए उपाय बताएंगे। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha सत्य की राह।
चैत्र शुक्ल चतुर्थी शाम छह बजकर पाँच मिनट तक, इसके बाद पंचमी तिथि। चौथी शक्ति मां कुष्मांडा का दिन, चंद्रमा वृषभ राशि में, नक्षत्र रोहिणी, योग सौभाग्य, तदनुसार दिनांक 16 अप्रैल दिन शुक्रवार। शुक्रवार को राहु काल का समय सुबह साढ़े दस से बारह बजे तक और गुलिक काल का समय सुबह साढ़े सात से नौ बजे तक। राहु काल नए और शुभ काम के लिए त्याज्य और गुलिक काल नए और शुभ काम के आरंभ के लिए ग्राह्य। मेष से लेकर मीन तक आइए अब जानते हैं आज की पूरे दिन का हाल, आज की भविष्यवाणी। मेष राशि, पढ़ाई में खूब मन लगेगा, कोई रुकावट दूर दूर तक नहीं आएगी। व्यापार परेशान करेगा, बिजनेस को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर वाहन का सुख दे रहा है और नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र उलझन बढ़ाएगा, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच रिश्ते में मधुरता रहेगी। संतान को लेकर कोई बड़ा निर्णय लिया जा सकता है।
आज का दिन लव लाइफ में उलझन बढ़ाएगा। किसी छोटी बात पर कुछ बड़ा बहस हो सकता है। स्वास्थ्य के मामले में खांसी, पेट में दर्द, कमर में दर्द की शिकायत होगी। प्रयोग के तौर पर माँ कुष्मांडा को प्रणाम करके और पेठे का प्रसाद माँ के चरणों में रखना बेहद शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज अपने मन से किसी को सलाह मत दीजिएगा। ग्रे कलर शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। वृषभ राशि, दिन बहुत मंगलकारी है, हर रुका काम बन जाएगा। पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। व्यापार में दिक्कत आएगी, बिजनेस को लेकर सावधान रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर में वाहन का सुख मिलेगा। पूरब दिशा से नई नौकरी के ऑफर आ सकते हैं। सरकारी क्षेत्र में कुछ पुरानी समस्याओं के एकदम से फ्रंट पर आने से परेशान महसूस करेंगे। धन की स्थिति आज थोड़ी सी इम्बैलेंस रहेगी। आज दाम्पत्य जीवन में क्या पूछना है, बहुत स्मूथ रहेगा। आज किसी तरह की उलझन परेशानी दूर हो जाएगी। लव लाइफ बहुत अच्छी है, शादी की चर्चा कर सकते हैं। नए प्रपोजल की तरफ भी इशारा मिलता है। लव लाइफ बहुत अच्छा है। स्वास्थ्य के मामले में <clears throat> आज छाती में दर्द, सांस लेने में दिक्कत, माइग्रेन की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर आज के दिन को बेहतर करना है अगर माँ कुष्मांडा को प्रणाम करके एक घी का दीपक चरणों में प्रज्वलित कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है, बड़बोलापन नहीं दिखाना है। स्लेटी रंग शुभ है, उनहत्तर प्रतिशत का <coughs> भाग्य आपके साथ है। मिथुन राशि, पढ़ाई अनोखे अंदाज में करेंगे, बहुत अच्छी पढ़ाई है। शिक्षा में दूर दूर तक किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, बिजनेस में लाभ होगा। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। सरकारी क्षेत्र बहुत अनोखा, बहुत शुभ है। गवर्नमेंट सेक्टर में दूर दूर तक दिक्कत नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, पुरानी समस्या का हल निकलेगा। लव लाइफ तनाव दे रहा है, ब्रेकअप के चांसेस हैं। आज कोई पुरानी समस्या दोस्त के कारण परेशान करने के लिए सामने आ जाएगी। स्वास्थ्य के मामले में आज जुकाम, खांसी, पेट में दर्द, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? माँ कुष्मांडा को प्रणाम करके गुलाब जल अपने ऊपर छिड़काव करिएगा। क्या नहीं करना है? <clears throat> दूसरों से उम्मीद ज़्यादा मत करिएगा। नीला रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, दिन मंगलकारी है, परेशानियों का अंत होगा, लाभ के अवसर बनेंगे, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। व्यापार थोड़ा सा तनाव दे रहा है, बिजनेस को लेकर सावधान रहें। सरकारी क्षेत्र बताएंगे। प्राइवेट सेक्टर में वाहन का सुख मिलेगा, मित्रों का साथ रहेगा, नई नौकरी की संभावना है। गवर्नमेंट सेक्टर कुछ उलझनें बढ़ सकती हैं, गवर्नमेंट सेक्टर की स्थिति ठीक नहीं। आज किसी न किसी तरह के जांच में उलझाए जा सकते हैं। <clears throat> पति पत्नी के बीच आज किसी अन्य का प्रवेश रिश्ते को तार तार कर देगा, विश्वास खो देंगे। लव लाइफ बहुत अच्छी है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। कुछ समस्याएं जो उलझने ज़्यादा थी वो दूर हो जाएंगी। स्वास्थ्य के मामले में कमर में दर्द, आंख, लीवर की समस्या हो सकती है। कर्क राशि वालों को उपाय क्या करना चाहिए? आटा और चीनी माँ के चरणों में स्पर्श करके कहीं पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? सलाह मत लीजिएगा, कोई बताए ये करिए, फेल हो जाएगा। बादामी रंग शुभ, छाछठ प्रतिशत का भाग। कन्या राशि, अब माफ कीजिएगा सिंह राशि, दिनांक 16 अप्रैल, दिन शुक्रवार। पढ़ाई कर लेंगे आप, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर तनाव दे रहा है, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र में आज मेहनत करना फल देगा। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छा है। दाम्पत्य जीवन में तनाव आएगा, पति पत्नी के बीच रिश्ते में नोक झोंक बढ़ सकती है। आज बच्चों को लेकर कुछ गलत निर्णय हो सकते हैं। लव लाइफ बहुत अच्छी है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में पेट, कमर में दर्द, आंख की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना है आज? <clears throat> आज किसी जरूरतमंद को गुड़ और रोटी खिलाइएगा। क्या नहीं करना है? मन से अपने किसी के बारे में गलत ना सोचिएगा। काला रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, मानसिक मजबूती मिलेगी, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है।
व्यापार अनोखा है, बिजनेस में लाभ के अवसर बनेंगे, रुके काम बन जाएंगे, व्यापार में आज फायदा होगा। <clears throat> प्राइवेट सेक्टर में कुछ तनाव आएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके हाथ से बाहर जा रहा है, मुश्किलें गंभीर रूप लेंगी। सरकारी क्षेत्र में सब प्रकार की शुभता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन आपके लिए तनाव देगा। <clears throat> बच्चों को लेकर के कुछ मुश्किलें आएंगी। ससुराल से रिश्ता टफ स्थिति में आ सकता है। लव लाइफ बहुत अच्छी है, लव लाइफ में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, घुटने की तकलीफ, सांस लेने में भी दिक्कत होगी। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? दुर्गा माँ को प्रणाम करिए, माँ कुष्मांडा को एक लौंग उनके चरणों में रखकर प्रसाद रूप में खा लीजिएगा। क्या नहीं करना है? कन्या राशि वालों को आज दूसरों से उम्मीद ज़्यादा नहीं करनी। भूरा रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य। तुला राशि, 16 अप्रैल शुक्रवार, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में मन लगेगा, व्यापार में लाभ होगा, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर में तनाव होगा, नई नौकरी के लिए प्रयास करिएगा। सरकारी क्षेत्र में काम का लोड होगा, धन लाभ होता रहेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के विचार आज मैच करेंगे। लव लाइफ में उलझन रहेगी, कोई अपना ही सगा संबंधी चीट करेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर में दर्द, आंखों की तकलीफ, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए तुला राशि वालों को? आज माँ कुष्मांडा को प्रणाम करके और एक माला माँ दुर्गा का मंत्र ओम दुम दुर्गायै नमः, इस मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है तुला वालों को? दूसरों से ज़्यादा उम्मीद ना करिएगा। हरा रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक राशि, थोड़े से तनाव में रहेंगे आज, पढ़ाई नहीं हो पाएगी, कुछ पारिवारिक उठापटक महसूस होगा। <clears throat> व्यापार अनोखा है, अनूठा है, बहुत अच्छा फायदा होगा। बिजनेस में आज जबरदस्त लाभ होगा। प्राइवेट सेक्टर वाले भी आज थोड़े से फायदे में रहेंगे, लेकिन नई नौकरी के प्रयास अभी रोक दीजिएगा। दाम्पत्य जीवन बताएंगे। सरकारी क्षेत्र, गवर्नमेंट सेक्टर में आज धन का लाभ होगा, कोई दोस्त मददगार साबित होगा, रिश्ते में मधुरता रहेगी। गवर्नमेंट सेक्टर में बॉस और कलीग्स के साथ रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा।
दाम्पत्य जीवन क्या पूछना है, बिल्कुल रिश्ता आगे बढ़ता चला जाएगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ आपके लिए उल्टा पुल्टा है। आज रिश्ते में बहुत उठापटक, अलगाव की स्थिति बहुत गहराई से बन रही है। स्वास्थ्य के मामले में छाती में थोड़ा सा कंजक्शन महसूस करेंगे, बंधा बंधा सा लगेगा, डाइजेशन प्रॉब्लम होगा। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? <clears throat> माँ कुष्मांडा को प्रणाम करिए और ओम क्लीं कूष्मांडा देव्यै नमः इस मंत्र का जाप करिएगा। <clears throat> क्या नहीं करना है आज? दूसरों से उम्मीद न करिए। पीला रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। धनु राशि, दिनांक 16 अप्रैल, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है, लाभ के अवसर बनेंगे, व्यापार आपका अच्छा चलेगा, बिजनेस में आई बाधाएं दूर होंगी, प्राइवेट सेक्टर में लाभ होगा, प्रमोशन हो सकता है, सरकारी क्षेत्र में धन का लाभ होगा, मकान का सुख मिलेगा, दाम्पत्य जीवन में संतान का लाभ होगा और बड़ों का आशीर्वाद मिलेगा। रिश्ता मधुरता की तरफ है। लव लाइफ पे उलझन बढ़ सकती है, रिश्ते में थोड़ा सा उठापटक आएगा, बहुत अधिक मन नहीं लगेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज कमर में दर्द, डाइजेशन प्रॉब्लम, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना है आज का दिन बेहतर करने के लिए? माँ दुर्गा को प्रणाम करिए, तीन चुटकी चीनी किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? काला रंग नहीं पहनना है, बैंगनी रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, पढ़ाई अधूरी रह जाएगी, व्यापार अच्छा करेंगे, वाहन का सुख मिलेगा, कोई दोस्त मददगार साबित होगा बिजनेस में। प्राइवेट सेक्टर तनाव दे रहा है, आज कुछ उलझन बढ़ सकती है प्राइवेट सेक्टर में। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में दूर दूर तक नुकसान नहीं होगा। दाम्पत्य जीवन बहुत शुभ है, पति पत्नी के बीच रिश्ते में मधुरता रहेगी, एक दूसरे को समझदारी से सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ उलझन दे रहा है, लव लाइफ में कुछ समस्याएं गंभीर रूप ले रही हैं। लव लाइफ को लेकर के बहुत सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में मकर राशि वालों को आज हेल्थ इशू अगर देखा जाए तो दाहिने हथेली पर थोड़ा सा केसर और कच्चा दूध रखकर माँ के चरणों में रखिए, स्वास्थ्य भी अच्छा होगा। क्या नहीं करना है आज? उधार नहीं देना है। गुलाबी रंग शुभ है, पचपन प्रतिशत का भाग्य है। कुंभ राशि, बहुत अच्छा दिन है, पढ़ाई बहुत अच्छी लगेगी, मन लगेगा, नई जगह एडमिशन होगा, पुरानी समस्याओं का हल होगा, व्यापार बेहतरीन, रुके धन की प्राप्ति होगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए तनाव का समय है, कुछ न कुछ उलझन बढ़ सकती है। सरकारी क्षेत्र बहुत शुभ है, गवर्नमेंट सेक्टर में कोई रुकावट नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। पुरानी समस्याओं का आज बैठ करके एक साथ कुछ हल निकालेंगे। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी है, कोई रुकावट नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज <clears throat> सांस लेने में दिक्कत, पेट की दिक्कत, आंख की दिक्कत हो सकती है। प्रयोग क्या करना है आज? नीला रंग धारण कर लीजिएगा। आज शरीर पर नीला रंग धारण कर लीजिएगा। और क्या नहीं करना है आज? कुंभ राशि वालों को दूसरों से उम्मीद नहीं बांधनी है। नीला रंग शुभ है, सत्तर प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई अच्छी करेंगे, मन खूब लगेगा, माता रानी की खूब कृपा आप पर होगी। व्यापार में समस्या आएगी, बिजनेस कहीं से भी ठीक नहीं लग रहा, व्यापार में कुछ समस्याएं गंभीर रूप ले सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर अनुकूलता दे रहा है, तनाव से मुक्ति मिलेगी, मन खूब लगेगा, प्राइवेट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए थोड़ी बहुत मुश्किलें देगा, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन स्मूथ है, लाभ के अवसर रहेंगे, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। लव लाइफ थोड़ा सा उलझन वाला है, लव लाइफ की स्थिति ठीक नहीं है। बहुत सोचिएगा, समझिएगा, कदम बढ़ाइएगा। लव लाइफ आपके लिए तनाव दे रहा है। स्वास्थ्य के मामले में पेट में दर्द, आंख की समस्या और थोड़ा सा कमर में दर्द की शिकायत। प्रयोग के तौर पर आज माँ को प्रणाम करिए और हल्दी का दान कर दीजिए। आज क्या नहीं करना है? आज का दिन वाहन उधार नहीं देना है। सफेद रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके सानिध्य में है। तो भैया समझ लिए राशियां, लग्न आज कैसा फल देने वाले हैं। ग्रहों की उपस्थिति आपके लग्न को, आपके राशि को कितनी प्रभावित करती है। अब बात कर लेते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष, स वृषभ, ल मिथुन, र कर्क, य सिंह, प कन्या, त तुला, घ वृश्चिक, फ धनु, ध मकर, थ कुंभ, स मीन, झ। ये शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लिखकर नाभि पर या कहीं जेब में रख लें, नाभि पर बांध लें, ताबीज में रख सकते हैं। आज की सक्सेस की हल्दी थोड़ा सा तिलक के रूप में नाभि पर इंडेक्स फिंगर से लगाइए, तर्जनी अंगुली से, जिसकी आज बर्थ एनिवर्सरी है, जन्मदिन आज जिसका है। किसी कन्या के विवाह में मदद करके दो पीपल के पौधे कहीं पब्लिक प्लेस पर लगाने हैं। जिसका आज मैरिज एनिवर्सरी है, दो बच्चों की शिक्षा में मदद करके और दो जरूरतमंदों को भोजन करा देना है। बस काम पूरा हो गया। आज के दिन का ये राशिफल का सेगमेंट अंक बस यहीं तक। अनुमति चाहेंगे। जानकारी दो, 25-26 अप्रैल को आप हमसे लखनऊ में मिल सकते हैं पूरे कोरोना के प्रोटोकॉल के साथ, और 27-28 पटना में मिल सकते हैं और 30 अप्रैल गोरखपुर में मिल सकते हैं। फिलहाल इन शहरों में हम आ रहे हैं, आप अपना अपना नाम लिखवा दीजिएगा और प्यार बनाए रखिएगा। चलते हैं, अपना बहुत ख्याल रखिए। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।